हेलो वियर्स, जिसको जो कहना है कहने दो, आपका क्या जाता है? समय समय की बात है, वक्त सबका आता है. नियत अच्छी और महिनत सची हो, तो काम्या भी जरूर मिलती है. परिवर्तन कभी भी पीडा दाइक नहीं होता केवल परिवर्तन का विरोध पीडा दाइक होता है फलदार वरक्ष और गुनवान मनुश्या जुखते हैं पर सूखी लकडी और मुरक व्यक्ति कभी नहीं जुखते लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं? अगर यह भी हम सोचेंगे तो लोग क्या सोचेंगे? लोग क्या कहेंगे? यह सोचकर जीवन जीते हैं बगवान क्या कहेंगे? क्या कभी इसका विचार किया है? जब हम एक ही जोक पर दुबारा नहीं हसते तो हमें एक ही दुख पर दुबारा परिशान नहीं होना चाहिए हलके में मत लेना तुम सावले रंग को दूद से कहीं ज़्यादा देखे हैं मैंने शोकीन चाहे के जिस पर आप विश्वास नहीं करते या जो आप पर विश्वास नहीं करता दोनों से ही दूर रहना बेतर है आखिर किस बात की फिकर करूं मैं उससे क्या हासिल हो पाएगा जिसको जाना है वो जाएगा पर जो मेरा है वो मेरे पास ही तो आएगा पतजड भी हिस्सा है जिन्दगी के मोसम का फरक सिरफ इतना है कुद्रत में पत्ते सूखते हैं और हकीकत में रिष्टे पल्ट का जवाब देना बेशक गलत बात है लेकिन सुनते रहो तो लोग बोलने की हद्दें भूल जाते हैं देर सही सही मगर काम्याब बनो क्योंकि सालों की मुलाकात के बाद भी लोग खैरियत नहीं मगर हैसित पूछते हैं कोई भी व्यक्ति तब तक नहीं हारता जब तक की वह अपनी हार को सच के रूप में सविकार नहीं करता खुद को माचिस की तिल्ली ना बनाओ की थोड़ा सा घरशन से आप सुलग जाओ पर खुद को वो शांत स्रोवर बनाओ जिसमें कोई अंगारा भी फैंके तो खुद बुझ जाए रिष्टे तोड़ने तो नहीं चाहिए लेकिन जहां पर कदर ही ना हो वहां रिष्टा निभाना भी नहीं चाहिए घमंड और पेट जब यह दोनों बढ़ते हैं तो इनसान चाहा कर भी किसी को गले नहीं लगा पाता जो भागया में है वो भाग कर आएगा जो भागया में नहीं वो आकर भी भाग जाएगा इनसान को कभी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए क्योंकि पहाडों से निकली हुई नदी ने आज तक रास्तों में किसी से पूछा नहीं कि समुंदर कितना दूर है जिन्दगी में इतनी तेजी से आगे दोडो की लोगों के बुराई के धागे आपके पैरों में ही आकर तूट जाएं बुराई करना रोमिंग की तरह है करो तो भी चार्ज लगता है और सुनो तो भी चार्ज लगता है और नेकी करना जीवन बीमा की तरह है जिन्दगी के साथ भी जिन्दगी के बाद भी तो धरम का प्रीमियम भठते रहे और अच्छे करम का बोनस पाते रहे मन में केवर वही विचार बनाई जो आप होता देखना चाहते हैं क्योंकि विचार बीज है और घटना इसके फल मेरी लाइफ की तीन गलतियां हर किसी पर जल्दी भिरोसा किया हर किसी की खुद से ज़्यादा परवा की तभी किसी को दोखा नहीं दिया किसी को भी खुश करने का मुका मिले तो छोड़ना मत वो फिरिष्टे ही होते हैं जो किसी के चहरे पर मुस्कुराहट दे पाते हैं किस मोड पर ले आती है नोकरी इंसान को अपने ही गर जाने के लिए दूसरों से इजाज़त लेनी पड़ती है सत्य हमेशां पानी में तेल की एक बून के समान होता है आप कितना भी पानी डालें वह हमेशां उपर ही तैरता है इसलिए चाई और सच्चे सबंध हमेशां कायम रहते हैं माता-पिता की निसियत को लोग अक्सर भूल जाते हैं बगर उनकी वसीयत को लोग हरगीच नहीं भूलते समय जिसका सार देता है वो बड़ों-बड़ों को मात देता है अमीर के घर बैठा कोवा भी सबको मोर लगता है और गरीब का बुखा बच्चा भी सबको चोर लगता है इनसान की अच्छाई पर सब खामोश रहते हैं और चर्चा उसकी बुराई की हो तो गुंगा भी बोल पड़ता है हे प्रभू एक ऐसी बारिश कर दो जिसमें तेरे रहमतों का सैनिटाइजर मिला हो ताकि ये धर्ति फिल से जन्नत बन जाई संसकार और संकर्मन दोनों ही एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं संसकार मानव सब्भिता की स्थापना करते हैं जबकि संकर्मन मानव का विनाश करता है इस संकर्मन काल में आपस में दो गज की दूरी बनाए रखें घर पर रहें सुरक्षित रहें पहचान उसके चहरे से नहीं अपीतू, उसके व्यक्तितफ से होती है। सेवा सभी की करना, मगर आशा किसी से मत रखना, क्योंकि सेवा का तो असली मुल्य है, बगवान ही दे सकते हैं, इनसान नहीं। जहां हो जैसे हो, खुश रहना। दोस्तों, तुम्हारा मिलना नहीं, तुम्हारा होना जरूरी है। विएर्स, डॉन्ट फोर्गेट प्लीज, लाइक, शियर, सस्क्राइब और कुमेंट, थैंक यूू।